फिर से आपका अपने YouTube channel dream of civil engineers में मैं इंजीनियर शाकिर अली आज आपको बताने वाला हूँ कि आप अच्छे तरीके से stair कैसे बना सकते हो, एक अच्छा सीढ़ी कैसे बना सकते हो। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी के हम अपने वीडियो में बढ़ते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। चलिए दोस्तों, हम आपको बताते हैं कि किस तरीके से आपको अच्छी सीढ़ी बनानी है, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं कि लिखा हुआ है कि how to make a good stair, एक अच्छी सीढ़ी कैसे बनाएं। यदि आप अपने स्लैब की जो हाइट है दोस्तों वो दस फीट रख रहे हो, दस फीट, तो आपको आ, कौन सी चीज़ क्या रखनी होगी, riser की लेंथ क्या रखनी होगी, हाइट क्या रखनी होगी riser की, ट्रेड की लेंथ क्या रखनी होगी, ट्रेड की विड्थ क्या रखनी होगी, सीढ़ी का एंगल क्या रखना होगा और लैंडिंग कितनी चौड़ी रखनी होगी आपको, ये सारी चीज़ें हम आपको इस वीडियो में दिखाने वाले हैं। बिल्कुल लाइव एक साइड से भी दिखाएंगे और आपको यहाँ पर हम पावर पॉइंट के ज़रिए, इस पावर पॉइंट के ज़रिए आपको पीपीटी के ज़रिए भी दिखाएंगे। चलिए दोस्तों, हम बात करते हैं आगे। तो जैसा कि दोस्तों आप इस वीडियो में देख पा रहे हो कि ये एक stair है, ठीक है। ये दोनों तरफ वॉल है दोस्तों, ये वॉल है और ये वॉल है और ये आप stair देख रहे हो। आप stair में देखो, ये जो हमारा है ना, इससे स्लैब कह रही है, ये जो स्लैब है इसमें जाके stair मर्ज हुआ है, ठीक है। तो ये स्लैब की जो हाइट है दोस्तों दस फीट है। मैंने जैसा कि आपको पहले बताया कि दस फीट की हाइट है स्लैब पे, ठीक है। हम दस फीट देख रहे हो, ठीक है। यहाँ पर आपको जो लैंडिंग की विड्थ है वो दोस्तों तीन फीट की है। तीन फीट आपको लैंडिंग रखनी है। लैंडिंग इसलिए रखी जाती है ताकि दोस्तों आप कुछ स्टेप यहाँ से चढ़ने के बाद वहाँ पे थोड़ा सा रेस्ट कर सको। इसकी ज़रूरत ज़्यादातर बूढ़े आदमी को होती है ताकि वो रेस्ट कर सके, ठीक है। तो ये तीन फीट की यहाँ पे हमने लैंडिंग प्रोवाइड कर दी है। लैंडिंग से जो हमारा सीढ़ी का एंगल है उसकी जो नीचे की स्पेस है, जो लंबाई है दोस्तों, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, ये सेवन फीट की है। आपको वेस्ट स्लैब की अगर लंबाई जाननी है कैसे, तो मैंने एक वीडियो बना रखी है, आप बिल्कुल जाकर इसमें वेस्ट स्लैब की लंबाई कैसे निकालते हैं वो चीज़ें देख सकते हो, ठीक है। ये जो आपका लैंडिंग बना हुआ है दोस्तों, ये टॉप से, लैंडिंग के टॉप से लेके नीचे यहाँ पर जो बेस है, ज़मीन का जो बेस है, आपका प्लिंथ का जो बेस है, वहाँ तक जो हाइट है यहाँ पे मैंने डिनोट किया हुआ है दोस्तों, वो पाँच फीट की है, ठीक है। तो क्योंकि ये आपकी एक्चुअल जो हाइट है वो टेन फीट है, तो आपकी लैंडिंग पाँच फीट पे ही आनी है, ठीक है। तो चलिए दोस्तों हम आगे बात करते हैं कि बाकी चीज़ें किस तरीके से आपको रखनी है अपनी सीढ़ी में, ठीक है। दोस्तों फाइनली हम आ गए अपने सीढ़ी के पास और चलिए हम आपको बताते हैं कि किस चीज़ की लेंथ आपको कितनी रखनी है। जैसा कि आप ये दोस्तों देख पा रहे हो, ये पीला जो आपको निशान दिखता है ये ट्रेड का है, ठीक है, जिस पे हम पाँव रखते हैं, इसे हम ट्रेड बोलते हैं, ट्रेड। तो ट्रेड की जो हमने विड्थ रखी हुई दोस्तों वो रखी हुई ढाई सौ एम एम। आप तो एम एम में बता रहा हूँ, तो ढाई सौ एम एम या आपको इंच में चाहिए तो आप उसे मिनिमम जो है नाइन इंच रख सकते हो, यानी जो एक ईंट आता है रेड ब्रिक, आप उसके बराबर रख सकते हो, ठीक है। अब यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा होगा जैसा कि मैं थोड़ा सा इसे इरेज कर दूँ। अब आपको यहाँ पे दिखाई रहा होगा एक राइजर, ये रेड कलर का जो आप मार्क देख रहे हो ना, ये जो हाइट है, जितना हम पाँव ऊपर को उठाकर एक स्टेप चढ़ते हैं उसको हम राइजर कहते हैं। यहाँ पर राइजर मैंने लिखा हुआ है। ये राइजर के दोस्तों जो हाइट रखनी होती है ना, मिनिमम छः इंच रखनी होती है। या आप अगर एम एम में रख रहे हो तो ये डेढ़ सौ एम एम रखनी होती है। अगर आप इतना राइजर रखते हो तो किसी को भी चढ़ने में दिक्कत नहीं होगी, या चाहे वो बूढ़ा व्यक्ति हो चाहे वो बच्चा हो, ठीक है दोस्तों। तो ये आपकी राइजर होगी। अब अगला बात करते हैं दोस्तों। अब देखिए ये जो लैंडिंग है ना, मैंने बताया था तीन फीट की हमने लैंडिंग रखी हुई है। यहाँ से लेके ये जो एरिया होता है लैंडिंग का होता है, और ये एरिया भी लैंडिंग का होता है। तो मैं आपको बताने वाला हूँ कि ये एरिया तीन फीट है और ये एरिया जो मैंने ऐसे जो किया है वो कितना है, वो सारी चीज़ें बताने वाला हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये लैंडिंग का एरिया मैंने यहाँ पे डिनोट करके दिखाया हुआ है कि लैंडिंग जो है थाउजेंड एम एम की रखनी है, यानी कि आपको तीन फीट की लैंडिंग रखनी है। लैंडिंग आप थोड़ा सा ज़्यादा रखोगे ना तो जब भी कोई आप सामान लेके ऊपर चढ़ोगे तो आपको प्रॉपर रेस्ट करने का वहाँ पे एक जगह मिलेगा। चाहे बूढ़े बच्चे या तीन चार लोग भी अगर सीढ़ी पे एक साथ चढ़ रहे हैं तो उनको भी रेस्ट करने का काफ़ी अच्छा सा स्पेस मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए मैं बताता हूँ आगे की चीज़ें। ये दोस्तों ये भी जो है ना, ये जो मैंने यहाँ से यहाँ तक आपको, सॉरी, ये विड्थ, ये वाली विड्थ जो है दोस्तों यहाँ से यहाँ तक की, ये आपकी दो लैंडिंग, ये जो इस आपके स्टेप है ना, ये जो ट्रेड की विड्थ है ये इसके बराबर होने वाली है, क्योंकि एक या सीढ़ी आपकी आ रही है और एक ये ऊपर को जा रही है, तो इसी के बराबर होने वाली है। और ये कितना है दोस्तों वो मैं आपको बताते हैं। आपको stair का एंगल क्या रखना है वो मैं बता रहा हूँ। देखिए आपको stair का एंगल रखना है पच्चीस से चालीस डिग्री। यहाँ पर आप देख पा रहे हो stair का जो एंगल होता है, अगर आप पच्चीस से चालीस डिग्री रखते हो तो आपकी stair का जो स्लोप होगा ना वो काफ़ी बेहतर होगा, और जिसे चढ़ने में आपको पैरों में दर्द नहीं महसूस होंगे, ठीक है, पैरों में बिल्कुल भी दर्द नहीं होंगे, ठीक है। तो ये हो गया आपका आ, इसका क्या बोलते हैं एंगल। अब ये देखिए दोस्तों, ये ट्रेड की जो विड्थ है ना, मैं बात कर रहा था कि ये जो है आपका ये कितना होता है, और ये ट्रेड की विड्थ मैं बताता हूँ। ट्रेड आप विड्थ क्या है, ये जो आप देख रहे हो ना, ये वाली लाइनिंग जो इतना चौड़ा है, इसको हम ट्रेड की विड्थ बोलते हैं, या ट्रेड की लेंथ भी आप बोल सकते हो, आप इसको विड्थ बोल सकते हो, जो आप चाहो बोल सकते हो, इसमें कोई दौर नहीं है, आप बोल सकते हो, ठीक है ना। तो यहाँ पर ये मैंने रखी हुई है थाउजेंड एम एम की, यानी एक हज़ार एम एम की। अगर आप फिट में कन्वर्ट करना चाहते हो तो तीन फीट की रखी हुई है दोस्तों, ठीक है। तो जब ये हो गई आपकी तीन फीट की, तो ये वाली भी तीन फीट की होगी ना। तो ये जो आपका एरिया है ये सीढ़ी का दोस्तों, यहाँ से लेके यहाँ से लेके यहाँ तक जो आपका सीढ़ी का एरिया है वो दोस्तों एक्चुअली वो सिक्स फीट है, ठीक है। ये क्लाइंट के पास जैसी जगह होती है वो उसी तरह का बनाता है, तो ये सिक्स फीट है, ठीक है। तो ये हो गई आपकी ये सारी चीज़ें। अभी मैं कुछ चीज़ें अभी और आपको बता दूँ। आप ये जो देख रहे हो ना, ये हाइट, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि आपकी जो फर्स्ट लैंडिंग जो है, पिछले स्लाइड में ही होता है कि फर्स्ट लैंडिंग की जो हाइट होने वाली है वो पाँच फीट होने वाली है, क्योंकि जो हमने एक्चुअल हाइट ली हुई है ना स्लैब की, वो देख सकते हैं यहाँ पर मैंने आपको टेन फीट डिनोट करके दिखाया हुआ है। अब भी आपको पीछे की स्लाइड में लेके चलता हूँ और दिखा देता हूँ। मगर इससे आगे हम आपको एक वीडियो दिखाएंगे जिसमें मैंने आपको प्रॉपर तरीके से दिखाया हुआ है राइज riser और ट्रेड के बारे में, ठीक है। चलिए तो हम अपने वीडियो की तरफ बढ़ते हैं, मगर मैं पिछली स्लाइड पे आपको ले चल के एक बार दिखा देता हूँ इसकी हाइट को। तो चलिए ये ये आप देख लीजिए, हाइट को देख सकते हो। देखिए यहाँ पर मैंने जो है स्लैब की जो हाइट रखी है टेन फीट रखी है, और यहाँ पर जो लैंडिंग की जो हाइट रखी है दोस्तों वो वो आपको दो फीट ही रखी है, पाँच फीट ही रखी है, ठीक है, सॉरी पाँच फीट रखी हुई है, ठीक है। तो उसी के अकॉर्डिंग हमने आगे आपको बताया। तो चलिए दोस्तों हम अपने वीडियो में बढ़ते हैं और दिखाते हैं आपको लाइव अपनी सीढ़ी कि किस तरीके से हम सीढ़ी को बनाते हैं, बिल्कुल लाइव वीडियो में।